हालो फ्रेंट्स एक बाफ फर से आप सभी लोंका स्वागते दोस्तों आज हम आपके बीच में मौजूद हुए ऐसे सेशन को लेके देखिए काफी पर बच्चों ने करें कि सर जो प्रॉबिल्टी डिणाई एक जाहिए तो आज के सेशन में यही हमने रखाए आज हम लोग डिसकस करेंगे प्राविल्टी डिणाई जो टुफ नहीं वाकई में बहुत टुफ डियाई था जो एस बियाई प्यो मेंस में किस तरिंगे का सवालता approach क्या होनी चीए तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज के session में क्या है खास तो यह आपके सामने probability DI high level asked in SBI PO means देखिए बच्चों इसको बहुत ध्यान समझना इस वीडियो को आप last तक देखना और समझने का प्रयास करना क्योंकि यह concept आपके लिए नया रहने वाला है तो बहुत सलीके से बहुत आराम से इस वीडियो को देखना हर एक point को clear करते वे चलना हर point को हम दो तीन बार repeat करेंगे ताकि आपको समझ में अच्छे से आए और साथी साथ अगर questions जो है आपको English में लिखा होगा Hindi में हम समझाएंगे आप समझने का प्रयास करना अगर आपको ये डियाई समझ में आ गया तो इस तरह की डियागर एक्जाम में पर आता है तो आप easily करने शुरू करते हैं यह है आपके पास में डियाई तो बच्चों देखें यह सवाल था जो ए कि इसको समझाने के लिए मैं काफी समय लूगा आपके सामने तो चलिए सॉल्ट करते हैं सबसे पहरी लाइन को पढ़िए अराम से पढ़ते वह आराम से समझते वह मिस सवाल को सॉल्ट करते हैं दियर आर थ्री बैक्स ABC इन इच बैक दियर और थी टाइपस ऑफ कलर बॉल yellow green and black चाहि बच्खो कहन रहा है कि 3 beau up a b c ठीक है कोई दिकत नहीं है हर बैक में तीन तरह की color की ball है । तीन रंग की ball yellow भी वह green प्रेस्व निसमों में तीन गाल्ड है आपके पास में और लिजी एक ये बैग हुआ एक ये बैग हुआ और एक ये बैग हुआ इस एक बी बैग ये सी बैग है इसमें भी क्या है तीन तरह की बॉल है ग्रीन बॉल ब्लैक बॉल और यलो इसमें भी कितनी बॉल है तीन बॉल ग्रीन ब्लैक यलो इसमें भी तीन ग्रीन ब्लैक यलो अब कितनी ग्रीन है कितनी ब्ल यलो कलर बॉल आर वाई तो हमने क्या कहा कि यलो बॉल कितनी यह नमबर ऑफ ग्रीन कलर बॉल जो हरे रंग की बॉल है वो कितनी है अब अच्छों बात को समझें इसको हिंदियों पढ़नेते हैं बैग ए में जो पीली रंग की गेंदे हैं वह वाई है और जो हरे रंग की गेंद हैं वह कितनी है जी है फर कह रहा है कि नमबर ऑफ ग्रीन क्लर बॉल आर फोर में देन दर नमबर ऑफ यलो क्लर बॉल इस लाइ लिए आपे जो ग्रीन बॉल है वह कहा है बच्छों चार ज्यादा है किस से यलो बॉल से तो में नेशन कर लिए आगे पढ़ते हैं वेन बॉन बॉल इस पिक्ट एट रेंडम दिन दे प्रॉबिल्टी आफ गेटिं ब्लैक लर बॉल इस फाइट बाइट देखे यानि प्र फेवरेबल आउटकम्स अपान टॉटल आउटकम्स तो इसका मतलब जो तेरा है ये रेश्यो की फॉर्म में तो हम ऐसा बोल सकते हैं बच्छों की जो टॉटल बॉल है वो कितनी है अमारे पास में यहां तक सही है यहां तक कोई दिक्कत किसी को चलिए कोई दिक्कत होनी भी नीचिए आगे समझ लेते हैं फिर लास्ट की लाइन को पढ़िए दो वाल्यू आफ वाई इस łem 18 2 x 11 expressed less than g यहलो- और green का relation यहां पर है देखी आप सभी को पता है की नौ सही्पे ग्यारा पर सिंट की जिएग मारफ कीजेगा देखिए हमने क्या क्यात्य से नौ सही एक बटे ग्यारा परसंट की जो वैल्ली होती है कितनी होती है वन बाई 11, फ्रेक्शन मेल्ली मैंने कई बार डिस्कस किया है तो यहां मिल्टिप्लाइट 2 से करेंगे तो यह हो जाएगा आपके पास मैं कि 18 सही दो बटे ग्यारा परसिन की वैल्यू कितनी है दो बटे ग्यारा बात समझना बच्छों बहुत ज्यांस से घक है अब इसका मतलब क्या है मैं कई बाद डि्सक्स कर चुका हूं कि 11 आपके पास में टोटल बॉल है तो 11x माल लो ठीक है कोई दीकत 11x माल लो 11x में से कहा है कि the value of y is इतना less देने g से तो मैंने क्या कहा कि जो g आपके पास में इसको समझ लेते हैं जो g आपके पास में दो बटे 11 का मतलब क्या होता है टोटल बॉल 11 थी उसमें से 2 कमें, तो जो green बॉल मैंने माल ली हो कितनी है, 11x है, तो yellow बॉल कितनी कमें, 2 कमें, बात समझ रहे हैं आप लोगे, तो yellow बॉल कितना हो जाएगा, 9x हो जाएगा, अब आगे समझ लेते हैं, यहां पर difference देखिए, green और yellow में कितने का difference है, 4 का, तो इन दोनों का difference कितना हो जाएगा, 4 का, यानि 2x की value कितनी हो गई, 4, ठीक है, बात को समझ ना, 2x की value कितनी हो गई, 4 हो गई, x की value कितनी हो गई, 2, तो x की value 2, इसका मतलब green ball कितनी हो गई, 22, yellow ball कितनी हो गई, 18, बात समझ ने आप लोग मेरे, तो green ball कितनी हो गई, 22, yellow ball कितन करेंगे दोनों को जोड़ लीजिए तो ये कितना हो जाएगा दोनों को जोड़ ले 40 तो यानि 8x की value कितनी हो गई 40 योगे आगर आप green yellow को देखें तो कितना हो गया sum 40 हो गया तो green प्लस yellow 8x बराबर कितना 40 तो X की value आ गई 5 तो total ball कितनी हो गई 65 बात समझ रे प्रोटल बॉल कितने होगे 65 और यह कितना हो जाएगा ब्लैक बॉल 25 आई हो कि आपको समझ में अभी नहीं आया होगा चलिए एक बार फिरस को रिपीट कर लेते देखिए फिरस रिपीट कर रहा हूं बच्चों आपके लिए ठीक है हर लाइन को हम समझते हूं चलेंगे और ह वन गॉल प्रिंट किया तो गलीटी ब्लाक कितनी हो यूड कितनी है आपके पास में 5 by 13 इसका मतलब हम लोग बोलते है कि 13 जो है वो आपके पास में टोटल है और ब्लाक कितनी है 5 एकस है तो ग्री questioning प्लस यल्लो बॉल कितनी हो जाएगा आपको सिमताओ ऑगा 8 एकस हो तो यलो कितना हो जाएगा 9, तो हमें पता नहीं कि 11 है, हमने क्या कहा, कि green ball माल लीजिए 11X है, तो yellow ball कितना हो जाएगा 9X, और इस line को देखिए आप डिलेशन क्या दिया है, इन दोनों का difference 4 है, तो अगर 4 है, तो इसकी value कितना हो जाएगा, 2X बराबर कितना हो जाएगा, 4, तो X की value कितनी आ गई, 2, तो 2 यहाँ place करेंगे, तो green ball आपके पास में कितना आ जाएगा, देखिए, green ball आपके पास में आ गई, 22, yellow ball कितना आ गई, 18, अब दोनों का sum कर लिजिए, यानि green प्लस yellow आपके पास में कितनी हो गई, 40 ball, और यहाँ पे अगर मैं देखू, black ball की probability अगर 5X है, तो green प्लस yellow कितना है, 8X, तो यह 8X हमेशे किसके बराबर होगा, 40 के, तो X की value कितनी आ गई, 5, तो आपके पास में, black ball कितनी आ गई, 25, total ball कितनी आ गई, आपके पास में 13 multiply 5 कितना हो जाएगा, 65, यह है आपके पास में, total ball, ठीक है, तो यह आपके पास में, bag A का data पूरा हुआ, complete, बात समझ मारी है, यहाँ तक पूरा clear है, तो bag इसको इतना आप अभी note कर लीजेगा, फिर हम चलते है, bag B पे, ठीक है, अब इतना clear हुआ, bag B पे चले, चले, bag B प बात कर लेते हैं, कि number of yellow color ball is 22, 2 by 9% more than that of bag A, अभी आप लोगों से मैंने क्या कहा था, कि yellow ball bag A में कितनी थी, बच्चों, आपको याद हो, अभी हम लोगों draw किया था, कि bag A में yellow ball कितनी थी, बच्चों 18 थी, ठीक है, और वो कह रहा है, कि bag B में yellow ball कितनी है, 22,9% जादा है, त तो क्या करेंगे, समझेगा, अभी मैंने क्या कहा था, आपसे, 11 सही, एक बटे, 9% की value कितनी होती है, एक बटे, 9, तो ये कितना हो जाएगा, 2 बटे, 9, ठीक है, 2 बटे, 9 हो जाएगा, इसकी fraction value, किसकी fraction value, 22 सही, 2 बटे, 9 कि इसका मतलब ये है, कि यहाँ पर 9 है, तो अब 2 ज्यादा है उससे और 9 किसके बराबर है 18 के बात को समझना यह ऐसा करो दो बटे 9 और 9 डिनोट कर रहा है कि यलो बॉल इन ब्लैक इन बैग ए और बैग यहां मल्टिप्लाइब दो से करो यहां मल्टिप्लाइब दो से स्का मतलब हो गया चार वाई 18 अत्व क्या है कि बैग एम अगर यलो बॉल आठारा है तो बैग बी में यलो बॉल कितनी हो जाएंगी चार ज्यादा है मतलब 22 तो बात समझना गई तो यहां पर हमने क्या किया फिरसे स्लाइन को पड़ा पूरा क्लियर हुआ कि बैग बी कि अगर मैं यलो बॉल की बात करूं तो यलो बॉल मेरे पास में कितनी हो गई 22 ठीक है यहां तक क्लियर है पूरा कोई आउट किसी को नहीं डाउट करूंचिए अब आज यह 75 तो बच्चों बात समझो अगर आप दो बॉल निकालते हैं तो ग्रीन बॉल मैंने कहा जीए तो जी में से आपने दो निकाला मतलब कैसे करेंगे जी सीटू और प्रॉबिल्टी देर की आपको फोर भाई 37 तो कितना हो जाएगा 75 सीटू इस इक्वल टू फोर बाई यह बात समझ में आगई सेम देखिए प्रॉबिल्टी के ही कंसेप्ट है सारे बिल्कुल भी परिशान नहीं होना सौन कर लेके देखिए तो इसको मैंने क्या किया जी सीटू को इस लिखो इसको लिख लेंगे 75 74 डिवाइट बाई 2 यह इससे पूरा कैंसल हो गया तो आपक इसको इसको आड़ सौल कर लें क्या होता है जी जी माइनस वन और अपन में तो आएगा तो वह चला जाएगा चैसो बहुत आएगा तो आप देखिए इसको सौल कीजिए चैसो को मैं लिख सकता हूं 25 मल्टिप्लाइ 24 और 24 को मैंने क्या लिखा 25 माइनस एक अब कमपैरेजन अगर बच्चों आप लोग कर लें तो यहां से जी निकल के आगे आपके पास में कितना सनुनिर के 25 इसका मतलब क्या हैं इसका मतलब यह है कि यल्लॉबॉड मेरे पास में कितनी निकल क्या गई दी बाइस गरीन मॉल कितनी निकल गया क्या पचिस और टोंटल बाल मेरे पास में बैक बॉल्लाश बॉल्ड व मेरे पास में कितना हो में बात कर। बल्एकशाम का बैक सवाल के उनको आसनी से आध कर लेगे सब देखा था तो आज चलते हैं बैख सी को धेखते हैं अगए चलते हैं बैखlement करिया कि उधार अब back c की बात करते, same approach है back c, ratio of green color ball and number of black color ball, तो green मैंने कितना कहा, 7x, black मैंने कितना बोल दिया, 5x, ठीक है, अब वो कह रहा है, total number of green and black, मतलब इन दोनों का sum कितना हो जाएगा, 12x, किसके एक वाल हुआ, 36x, तो x की value कितनी आ गई, 3, इसका मतलब green कितना हो गया, 21, और black कितना हो गया, 15, ठीक है, अब वो क्या कह रहा है, कि if one ball is picked at random, the probability of getting yellow ball is 7 by 13, तो yellow ball की probability कितनी है, 7 बटे 13, इसका मतलब यह x हो गया, इसको भी x माल लो, total ball आपके पास में कितनी है, 13x है, यह तुम लोग करते है, total ball कितनी है, 13 है, और yellow ball कितनी है, 7x है, जब yellow 7x है, इसका मतलब कि green plus black जो होगा, वो कितना हो जाएगा, 6x, हाँ या ना, और green plus yellow कितना है, इन दोनों को जोड़ दीजिए, 36 हुआ, तो 6x की value कितनी हो जाएगी, 36x की value कितनी हो जाएगी, 6, अब प्लेस कर लो, यानि कि total ball हो गई, यह 78, yellow ball कितना हो गया, 42, यह भी data हमारा back c का पूरा complete, यानि कि bag A में हमने yellow, black, green निकाल लिया, bag B का हमने निकाल लिया, और bag C का हमने निकाल लिया, इतना हमको करने में लगेगा maximum, 3-5 मिनट हमको लगेगा इसको solve करने में, अगर जल्दी-जल्दी solve करेंगे तो मैं आपको समझा रहा हूँ, तो इसलिए मैं हर चीज को बहुत बारेकी से ले रहा हूँ, जब आप exam में कर रहे होंगे, अब आपको यह method पूरा clear हो गया, तो exam में hardly आपको maximum जो लगेगा बच्चों वो लगेगा आपको 2-3 मिनट इसको पूरा solve करने में, 2-3 मिनट आपको solve करने में लगेगा और फिर आप चलेंगे सवाल पे, तो यह है questions, questions को पढ़ लेते हैं, questions में आपको ज़्यादा time नहीं लगने वाला, questions को पहले पढ़ लेते हैं, questions को पढ़ने से पहले table को आप ले आओ इस तरीके से, table होना बहुत ज़रूरी है आपके पास में, फिर आपको दिक्कत नहीं होगी, तो bag A की बात करें, yellow 18, green 22, हमने solve किया 75, 70, 70, सब कुछ हमारे पास में, bag A, bag B, bag C, question को पढ़ना है और answer करना है, कोई दिक्कत बिल्कुल हमको नहीं होने बढ़ने हैं, समझते हैं सवाल है क्या, वो कह रहा है कि, x number of yellow ball from bag B are taken, bag B में yellow ball कितनी है, 20 है, तो आपने x निकाल दी कितनी बज़ गई, 22-x बज़ गई yellow, यहां पर कितनी हो गई, 22-x ठीक है, और आपने bag A में डाल दी कोई दी करनी है, फिर कह रहा है कि 20% of black ball from bag A, 20% मतलब इसका 1 by 5, यानि 5, तो यहां पर black कितनी हो जाएगी, 28 में 5 और जोड़ दो, तो यहां black कितनी हो गई, 33 हो गई, ठीक, अब वो कह रहा है कि 1 ball आपने निकाली bag B से, तो probability of black ball कितना है, 11-26, अब देखिए, आपने क्या निकाला, black निकाला, black यहां पर कितनी हो गई, 33, तो probability का formula हो जाएगा, 33 upon, टोटल balls मेरे पास में देखिए, जो टोटल ball अब 75 नहीं होगा, अब टोटल ball जो हो जाएगा, अगर यलो की बात करूं तो यलो कितना है, 22-1, ग्रीन की बात करूं तो ग्रीन तो 25 ही है, लेकिन जो black है, वो कितना हो गई, 33, तो probability का formula क्या होता है, favorable upon total is equal to probability given है, 11 upon 26, ग्याना से तीन बार इसको solve कर ले, 22 और 25 हुआ 47 यानि 43 और 33 अस यह उदाएगा, 78 तो यह हो गया, c-x is equal to 78 और x की value कितनी आ गई, 2, तो यह आप cancel था, यह यह कहा रहा है कि find the value of x, तो यह आप cancel, मैंने इस कहा ना देखिया, असान है, बिल्कुल भी, 2-3 मिनिट लगा, उसके बाद सवालों में, अब hardly 50 second, 40 second link और आप question पूरा solve, तो एक सवाल और देख लिए, यह सवाल पूरा clear है, असान था, 22-x क्यूंग किया, क्योंकि x ball आपने निकाली है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 22-x हो जाएगा, यहाँ से आपने 20% लिया इसमें, 20% का मतलब एक बाई 5, 28 पहले था, तो 5 अब लिया आपने कितना हो गया, 33, यह यह यलो, यह आपके पास में green, और यह आपके पास में black, और solve की answer, अब एक सवाल और देख लेते हैं, अब इस सवाल को देखिए, फिर सब एक बाद table cop लेके आजिए, इफ वन बॉल, picked at random, from each of the bag A and bag B, then find the probability that both are of the same color, तेहे, आपको एक बॉल निकालनी है, bag A से और bag B से, तो same color हो मतलब क्या है, कि अगर आपने bag A में heart डाला, yellow ball निकली, तो bag B से भी yellow निकलनी चीए, यहां से green तो यहां से भी green, यहां से black तो यहां से भी black, तो कैसे करेंगे देखिए, अगर black bag A की में बात करूँ, तो yellow ball की probability कितनी हो जाएगी, 18 by 65, अगर आपको bag B से निकालना है, प्लस जब सेम होगा तो प्लस करेंगे, green की बात कर लेते हैं, तो कितना हो जाएगा 22 upon 65, और यहां भी बात कर लेते हैं, तो 25 upon 75, अब किसकी बात कर लें, ब्लैक की बात कर लें, ब्लैक ही रहा, यह हो जाएगा 25 upon 65, and this is multiplied by 28 upon 75, यह हुआ black का, तो black, green, yellow, solve कर लें दोनों को, बस आप इसको solve कर लेंगे, तो answer इसी form में था, further इसको solve करने की जरूपी थी, तो 18 into 26 आपको करना है, ठीक है, तो 18 into 26 अब की multiplication करनी है, तो directly मैं यह आपर multiplication कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, देखे, 18 multiply मैंने 22 किया, तो यह हुजाएगा 396, और नीचे हमारा 65 into 75 चलेगा, ठीक है, प्लस हमने किया, 22 multiply हमने किया, 25 के साथ, तो यह हुजाएगा 550, ऐसी हमने क्या किया, 25 की multiply 28, तो 25 की multiply हमने 28 से करी यह हुआ 700, तो further सब को solve कर लेंगे, सम कर लेंगे, तो डारेक्टली में इस कांसर यहां पर लिख देता हूँ, mention कर देता हूँ, इस कांसर जो आएगा आपका, यह हो गया 6, 5 और 9, 14 की 4 हासिल लगा, 1, 7, 5, 12, और 3, 15, और 1, 16 है ना, तो यह हो जाएगा, 1, 6, 4, 6, 5, 65 x 75, यह सकांसर जो बात समझे रहे हैं, आसान है, विल्कुल भी टफ नहीं है, बस table आपको form करना जरूरी है, एक सवाल और देखते हैं, यह अंतीम सवाल था इस BI का, तो difference between the number of green, पहले table को ले आते हैं, difference between the number of green ball in bag A, green ball in bag A की में बात कर रहा हूँ, green ball in bag A, green ball in black A कितना है, 22, ठीक है, और and C, C की बात करने कितना है, 21, तो 22 और 21 कितना हो जाएगा, देखिए, अगर समझे, रूकर हो, यह कह रहा है, आप सिर्प आप किजिएगा, difference between the, कितना हुआ है, यह कितना कम ज्यादा है, sum of the number of black ball in bag A and C, A में black कितना है 25, और C में कितना है 40, यानि 41 से कितना कम है, तो क्या करेंगे, difference 39, जब ही भी कम वाली की बात करता है, ज्यादा वाला नीचे, multiply 100, solve कर लेंगे, 494 से 50.5 यानि कि यह इस cancer हो गया, ठीक है, तो असान है, बिल्कुल भी tough नहीं है, बस फिर से वही चीज़े कि आपको समझना बहुत जरूरी है, तो बस आज के लिए इतना ही, आई होप कि आपको लिए यहाँ पर समझना ही होगी, तो ऐसे ही देखे, जो आपकी demand है, जैसे कि आप चाहते हैं कि इस टॉपिक पे हम questions लेके आए, तो आप जरूरी बताए, बहुत जल्दी हम time and work पे जो डिया एक्जाम में पूछा गया था, उसको भी discuss कर रहे होंगे आ आपकी बार tough था, लेकिन अगर आपको नहीं समझ मैं तो इस वीडियो को दो-तिन बार देखेगा, repeat, repeat, repeat करके, छोटा सा वीडियो इतना short वीडियो है, तो short वीडियो जो है वो हम जदा देख सकते हैं, कई बार देख सकते हैं, तो बिलकुन इस वीडियो को डाउनलोड कर करीजिएगा, आप और इसको कई बार देखेगा, समझेगा, और ऐसे सवाल अब आपको एक्जाम में मिलते हैं, तो जरूर सौल कीजिएगा, तो आज के लिए बस इतना ही फर मुलाकात होगी किसी और सेशन में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, बहुत-बहुत श झाल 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 झाल